Hi guys, welcome back to my channel. दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ पिंपल्स और एक्ने को ठीक करने के उपाय। आप इस उपाय को रोज़ रात में करके अपने पिंपल्स को ठीक कर सकते हैं और कम कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसके लिए हमें क्या-क्या करना है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड सब्सक्राइब के बगल वाले बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइए ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। इस वीडियो में मैं आप लोगों को पिंपल्स को ठीक करने के लिए फेस वॉश बनाना बताऊंगी और मैं पूरा प्रोसेस बताऊंगी कि फेस वॉश को बनाने के लिए आपको क्या-क्या लेना है, इसको प्रिपेयर कैसे करना है, इसका इस्तेमाल कैसे करना है। इसलिए इस वीडियो में पूरे एंड तक बने रहिए। Pimples treatment के लिए मैं जो फेस वॉश बनाना बता रही हूँ, इसके लिए आपको सबसे पहला इंग्रेडिएंट लेना है tulsi का पत्ता। मैं tulsi के पत्ते को नहीं तोड़ रही हूँ क्योंकि मेरे लिए ये यूजलेस हो जाएगा, क्योंकि मैंने कई बार आप लोगों को बता रखा है कि मुझे पिंपल्स नहीं है, इसलिए मैं बस आप लोगों को बता रही हूँ कि इसे बनाना कैसे है, मैं तोड़ के नहीं बताऊँगी। tulsi के पत्ते में antioxidant, antibacterial, antifungal, antiviral और इम्यून सिस्टम को बढ़ाने वाले तत्व पाए जाते हैं, जो चेहरे की चमक को बढ़ाते हैं और त्वचा संबंधी सभी रोग को दूर करते हैं। अगर आपके चेहरे पर पिंपल्स नहीं भी है, एक्ने नहीं भी है, अगर आप फिर भी tulsi के चार से पाँच पत्ते रोज़ खाते हैं तो आपके चेहरे पर पिंपल्स और एक्ने नहीं होंगे या फिर किसी भी तरह के दाग धब्बे नहीं होंगे। tulsi के पत्ते में एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज पाई जाती है, तो ये चेहरे से रिंकल्स को भी रिमूव करता है। tulsi के पत्ते का इस्तेमाल हमारे चेहरे से और बॉडी से घमौरियों को दूर करता है, रंगत को निखारता है। आपको करना क्या है, आपको दस से बारह tulsi के पत्ते लेने हैं और इससे रस निकाल लेना है। अगर आप दस से बारह tulsi के पत्ते से रस निकालेंगे तो आप लगभग दो चम्मच रस निकाल पाएंगे। तो आपको दो चम्मच tulsi का रस लेना है। दो चम्मच tulsi के रस में आपको ऐड करना है हल्दी पाउडर। आपको आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करना है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। हल्दी शरीर से बैक्टीरिया को साफ करती है और त्वचा के रंग को हल्का करती है, साथ ही चेहरे के बाल भी कम करती है। हल्दी में है कुरकुमिन। कुरकुमिन एक एंटीबैक्टीरियल है जो चेहरे से पिंपल्स को रिमूव करती है और पिंपल्स के दाग को भी ख़त्म करती है। हल्दी में कई ऐसे इसेंशियल ऑयल है जो पिंपल से छुटकारा दिलाता है, दाग धब्बों को मिटाता है और नए सेल का निर्माण करता है। आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है, आपको दो चम्मच tulsi के रस में आधा चम्मच हल्दी पाउडर मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद रोज़ रात को सोने से पहले अपने चेहरे को अच्छी तरह से साफ़ कर लीजिए और साफ़ चेहरे पर कॉटन की हेल्प से इस पैक को लगाइए और लगाकर पूरी रात के लिए छोड़ दीजिए। सुबह उठकर अपने चेहरे को ठंडे पानी से धो लीजिए। अगर आप इसका इस्तेमाल रोज़ करते हैं तो आप बहुत ही जल्द पिंपल से और एक्ने से छुटकारा पा सकते हैं।
साथ ही ये पिंपल्स के और एक्ने के दाग को भी दूर करेगा। सो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको पसंद आया है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए फेसबुक पर और व्हाट्सएप पे, ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिल सके। Thank you.